मेरे नगबती मेरे विशाल साकार दिव्य गौरव विराट पॉरुष के पुंजी भूत जुआल मेरी जन्नी के हीम किरिट मेरे भारत के दिव्यभाल मेरे नगबती मेरे विशाल उपर्युक्त पंग्तियों में राष्रकवी दिनकरजी ने हिमाले की वंधनागी है हिमाले भारत का गौरव है भारत प्रकृती नदी की कीड़ा स्थली है और परवत राज देवात्मा हिमाले प्रकृती की उसी उज्वलता का सारा रूप है हिमाले भारत का गौरव और पौरुष का पुंजी भूत रूथ है देव भूमी है इतिहास का विधाता है भारत की संस्कुति का मेरू दंध है तता भारत की पुण्य भावनाओं तता श्रधा का प्रतीक है हिमाले परवत भारत भूभाग के मस्तक पर मुकुट की भाती सोशोबित है कव्यों ने इसे एक मौन तपस्वी और उच्चता का प्रतीक उन्नत शिकर कहकर संबोधित किया है पूर्व और पश्चिम के समुद्रों का अवगाहन करते हुए पृत्वी के मांदंड के समान परवत राज देवात्मा हिमाले उत्तर दिशा में स्थिख है हिमाले की लंबाई 5000 मील और चोड़ाई लगभग 500 मील है उत्तर में कश्मीर से लेकर पश्चिम में असम तक अर्ध चंद्रों रेखा के समान इनकी परवत मालाएं पहली है हिमाले का सबसे उचा शकर गौली शंकर है जिसे एव्रेस्ट भी कहा जाता है भारत का सिमान प्रहरी हिमाले मध एशिया और तिबत की ओर से आने वाली बरफीली हवा की सर्वनाशी जंशाओं से हमारी रक्षा करता है और साथ ही दक्षिन परश्चम सागर से उठने वाले मानसुन को रोख कर भारत भूमी को वर्षा प्रदान करता है इससे निकलने वाली अनेक पोनी नदिया भारत भूमी को शस्य शामला बनाए रखती है हिमाले ना होने की कल्पना भी भारत वासयों के लिए ना होता तो संभवता भारत भूनी का अस्तित नहीं होता और यदि होता भी तो हिमाले जैसे अवध्य प्रहरी के अभाव में सदियों पहले ही आतंकियों विदेशी आक्रमन कारियों से इस धराधाम को लूट खसोट और नोश-नोश कर तैरो तले रौंग डाला होता यदि हिमाले न होता तो हमारे खेतों को अपने अमरत जल से सीच कर हरा भरा रखने वाली नदिया भी नहीं रहती उसके आज-पास स्वता ही उगाए पेड़ पौधे वन वनस्पित पतिया तक न हो पाती तब ना तो पर्यावरण की रक्षा ही संभव हो पाती और ना है प्रदूशन से ही बचा जा सकता है हमें फल फूल तरह-तरह की वनस्पितिया और शदिया आदी कुछ भी तो नहीं मिल पाता सभी कुछ वीरान और बंजर ही रहता बहुत संभव है कि तब इस भूभाग पर जीवन के लक्षन ही दिख पड़ते यदि हिमाले न होता तो गंगा यमुना जैसी हमारी धार्मिक अध्यात्मिक आस्थाओं की प्रतीक मोक्षदाईनी पतीत पावन नदिया भी न होती तब ना तो हमारी आस्थाओं के शिकर उठ बन पाते और ना पुराने अतिहासिक तरह तरह के मित्कों का जन में ही संभव होता है इतना ही नहीं देवादी देव शिवजी तथा अन्य अस्थाओं की कहानियों का जन भी नहीं हुआ होता यदि हिमाले न होता तो गंगा यमुना जैसी नदिया भी नहीं होती इनके अभाव में इनके तटो पर बसने वाले तीर्थ धाम, छोटे बड़े नगर, हमारी सभिता संस्कुती के प्रतीक, अनेक प्रकार की मंदिर शिवाले तथा अनिप्रकार के स्मारत भी कभी न बनताते। इन पवित्र नदियों के तटो पर बस विक्सित होने वाली भारती संस्कुती सभिता का तब जन्म तक भी न हुआ होता। इस हिमाले के अभाव में यह सब कुछ मानव को कहीं नहीं मिल पाता। तब मानवत्ता रुग्न एवं अस्वस्त होकर आसमय में ही अपनी मौत पा जाती। इस हिमाले ने हमें अनेक जातियों प्रजातियों के पशुपक्षी भी दिये हैं जिनका होना पर्यावरन की सुरक्षा के जुष्टी से परमावशक है। इतना ही नहीं हिमाले ने मानवत्ता को ज्यान साधना की उच्चता और विराटता की गहराई और सुब्रज स्थिता की जो कल्पना धी है उपर उठने की जो प्रेण और कल्पना प्रदान की है वक कभी न मिल पाती। तब मनुष्य अपने अस्तित्व इवं व्यक्तित्व में मात्र और नितांत बौना ही बना रहता। रितुए और उनके परिवर्तन स्वरूप भी वास्तफ में हिमाले की ही देन माने जाते हैं। भारत का ताज, गिरिराज, हिमाले यदि न होता तो जैसा की विज्ञानिक मानते और कहते हैं, तब उसके स्थान पर भी एक ठाठे मारता हुआ, अताह गहरा और आरपार पहला समुद्र ही होता। यदि आज जो भारतिय भूमी तीन ओर से समुद्र के खारे पानी से गिर रही है, तब उसकी चौथी दिशा में भी पानी हुटानी होता, तब भारत देश एक विशाल समुद्री टापू बन कर नहीं जाता। वेदों में, उपनिशदों में, पुराणों में, महाकाव्यों में हमाले का विश्प्रित वर्णन है। हिमाले वास्तव में भारत के लिए वर्दान है। साधू संतों की साधना स्थली है, अनेक गुर्लप पशू-पक्षियों की आश्रे स्थली है। पीर्थों का पुंज है प्रकृती की लीला फूमी है सौंदर्य का सागर है नंदन वन है तथा तपस्वियों की तो भूमी है इसे कोटी प्रणाव